हेलो फ्रेंज गुड मॉर्निंग तो देखिए आज हम बना रहें तरका और यह बहुत यूनिक रेसी भी है जो कि मुझे बहुत पसंद है कताने आप लोग को पसंद आई इकने लेकिन बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंज से तरका पुलाओ के साथ ज्यादा टेस्टी लगत देखा पाई तो इसके लिए सोरी तो दर मैंने पियाज को भूझ लिया दो मिनिट के आज पस तेइस में मेरा सुखा मसाला है जो कि हम पीश करके नहीं दे रहें अक्यूलाओ क्यूंकि तरका के साथ पियाज का जो इस्टेक्चयर आता है तो बहुत ही अच्छा आता है तो प्याज को भूहिंग करके मसाला को मिक्स कर लिये इधर मैंने कूकर में डाल दिया था चना दाल यह मेरा धाइसकर हम चना दाल है दो वो मैंने टमाटर डाला उसी के साथ में और इसमें मैंने डाला था थो रही नमाग यानि color recording और नमाग टेस्ट के अनुसार यह हल्का ठंडा हो चुका है फ्रेंट्स तो चलिए इसको अब हम तरका लगाने के लिए मसाले को त्यार करते हैं इधर मेरा मसाला भी त्यार नहीं हुआ है फ्रेंट्स तो देखिए थरा सा अलमारी का मेरा फोटो आगया था तो देखिए तरका को डालेंगे और देखिए फ्रेंट्स कितना अच्छा घूल गिया है हमारा तरका इसी तरीके का जो है तरका लगाने के लिए चनादाल को वाला जाता है तो इधर देखिए फ्रेंट्स हमारा मसाला जो बन के जो है रेडी हो चुका है तो चलिए इसमें हमने ट्रांस हुआ है ये देखिए हमारा तरक हा कितना टेस्टी दिखना है फ्रेंट्ust और टेस्टी लगता भी है खाणे में आप चाहिदगर मसाला डाल सकते हैं इध channel हमारा तरका थरा सब वाल लगा लिया मैंने दो कि मिनट मेरा वाल लग गया है तो मेरा तरका खाने के लिए रेडी है तो चलिए हम इसको सब करके दिखाते हैं तो चलिए दिखाते हैं आगे गेस को आफ कर दिया हमने चलिए थरा सब ठंडा करके फिर दिखाती हूं आप और इसको आप पुलाओ के साथ रोटी के साथ चावल के साथ किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं मूरी के साथ खाइए आप चूरा फ्राइ के साथ खाइए बहुत ही टेश्टी बनता है फ्रेंड्स और पोहा बना के इसका खा सकते इसके साथ में तो देखिए हमने तरका को नि इसा लग रहा है देखने में